मैं R.K. सिंह कक्षा आठ की गणित की कक्षा में आपका स्वागत करता हूँ। आइए समांतर रेखाएँ का पार्ट नाइन प्रश्नावली नौ सी का तीसरा सवाल देखते हैं। सवाल में कह रहा है, आठ सेमी माप का एक रेखाखंड ए बी खींचिए, अंत्य बिंदु ए से इस रेखाखंड का तीन बटा पांचवा भाग रचना द्वारा ज्ञात कीजिए। तो सबसे पहला काम क्या करेंगे, ए बी बराबर आठ सेमी का एक रेखाखंड खींचेंगे। ये शून्य यहाँ से लेके ये आठ सेमी यहाँ तक इस तरह से रेखाखंड खींच लेंगे, शून्य से लेके आठ सेमी का। इसके बाद अगला काम क्या करना है, हमको साठ अंश का कोण बनाना है। ये ए बी के बेस लाइन पर हम इसको रख देंगे, ये इसका मध्य बिंदु है और ये बेस लाइन है। इस बेस लाइन को इस बेस लाइन पर रखेंगे। साठ अंश का कोण जीरो, दस, बीस, तीस, चालीस, पचास, ये साठ अंश का कोण यहाँ पर निशाने से लगाएँगे यहाँ रख के। ठीक है, शून्य, दस, बीस, तीस, चालीस, पचास, साठ अंश का कोण का ये निशान लग जाएगा, लग जाएगा यहाँ पे। ठीक, इसी तरह से अब ए बी पर ऊपर की ओर रख के निशान लगाए हम साठ अंश का। इसके बाद बी पर रखेंगे, बी पर रख के हम नीचे की ओर साठ अंश का निशान लगाएँगे। इस तरह से शून्य, दस, बीस, तीस, चालीस, पचास, साठ, ये साठ अंश का निशान इस तरह से हो जाएगा। ठीक, इसके बाद क्या करना है, ए बी के बिंदु ए से जहाँ हम निशान लगाए थे ये निशान लगाए थे। ए से मिलाते हुए हम लाइन ऐसे खींच देंगे। ठीक? ये लाइन खींचने के बाद यहाँ पर हम ऐसे एरो बना देंगे, यहाँ लिख देंगे यल। ठीक? इसके बाद बी पर हम यहाँ निशान लगाए थे, बी पर रख के साठ अंश के कोण का। ये बी पर रखेंगे और इस तरह से हम लाइन खींच देंगे। ठीक? एरो यहाँ बना देंगे, यहाँ लिख देंगे के। अब अगला काम क्या करना है, ये कोण बन गया, कोण बी ए एल बराबर ये कोण ए बी के बना, कोण बी ए एल बराबर कोण ए बी के बराबर साठ अंश, दोनों कोण साठ अंश बन गया। इसके बाद अगला काम क्या करना है, एक निश्चित त्रिज्या लेकर ए एल पर हम चाप लगाएँगे। वहाँ पर सवाल में क्या कह रहा था कि तीन बटा पांचवा भाग, बटे में पाँच है, इसका मतलब पाँच चाप लगाएँगे। ए पर रखकर पाँच चाप लगाएँगे, इसके बाद ए एल पर, इसके बाद बी पर रखकर पाँच चाप लगाएँगे। त्रिज्या वही निश्चित रहेगी, एक त्रिज्या लगा के लगा दिए चाप। ये चाप काटा ए एल को पहले यम वन पर, फिर यम वन पर रखेंगे और इस तरह से दूसरा चाप लगाएँगे, जहाँ काटा उसको लिखेंगे यम टू, फिर यम टू पर रखेंगे, फिर इस तरह से चाप लगाएँगे यम थ्री, इसके बाद यम थ्री से फिर आगे चाप लगाएँगे यम फोर, फिर यम फोर पर रखेंगे और ये पांचवा चाप लगाएँगे यम फाइव। इसके बाद फटाफट हम यहाँ लिखेंगे M one, M two, M three और यम फोर और यम फाइव, इस तरह से लिख देंगे। फिर बी पर रख के बी के पर हम चाप लगाएँगे उसी त्रिज्या का। पहला चाप एन वन, अब एन वन जहाँ है वहाँ पर हम प्रकार की नोक रख के फिर उसी तरह से एक एक चाप बढ़ाते जाएँगे, यहाँ एन टू लिखेंगे। ठीक, इसके बाद एन टू जहाँ है वहाँ पर रखेंगे प्रकार की नोक, इस तरह से चाप लगाएँगे, यहाँ एन थ्री लिखेंगे। ठीक, अब एन थ्री पर रखेंगे और इस तरह से चाप लगाएँगे, एन फोर यहाँ लिख देंगे, फिर एन फोर पर रखेंगे और इस तरह से चाप लगाएँगे, यहाँ लिख देंगे एन फाइव। ठीक, और एन फोर पर रख के एन फाइव ऐसे चाप लगा दिए। इसके बाद क्या करेंगे, इसका नाम लिख देंगे क्रमशः। पहला चाप को एन वन लिखेंगे, दूसरे चाप को एन टू लिखेंगे, तीसरे चाप को एन थ्री लिखेंगे, चौथे चाप को एन फोर, पांचवें को एन फाइव। कह रहा था कि रेखाखंड का तीन बटा पांचवा भाग रचना द्वारा ज्ञात कीजिए। तीन बटा पांचवा, पांच भाग कर चुके हैं। तीन बटा पांचवा मतलब पहला भाग, एक बटा पांचवा, दो बटा पांचवा, ये तीन बटा पांचवा। तो इसका तीन भाग और पांच में से तीन घटा तो दो, यानी कि एम थ्री से एन टू को मिला देंगे, इधर एम थ्री और इधर एन टू, इस तरह से मिला देंगे। ठीक है, एम थ्री से एन टू को इस तरह से मिला लेंगे और बी एम फाइव ऐसे मिलाएंगे, ए एन फाइव इस तरह से मिला देंगे। ठीक, और ये आपका हो जाएगा एपी। रचना से क्या होगा, एपी बराबर तीन बटा पांच ए बी। ये क्या हो जाएगा रचना से। इसके बाद हम आपको अगले लेक्चर में मिलेंगे। आप हंसते रहें, मुस्कुराते रहें। जय हिंद, जय भारत।